दो महने बाद भी सुशान सिंग राजबूत की मौत एक रहस्य है सुशान ने खुदकुशी की या उसकी हद्या हुई इस सवाल का जवाब ना केवल सुशान का परिवार बल्कि पूरा देश मांग रहा है साठ दिन बाद भी सुशान का परिवार इंसाफ की गुहार लगा रहा है वो कह रहा है कि सभी को सच जानने का अधिकार है उसे न्याय चाहिए, क्योंकि अगर सत सामने नहीं आया, न्याय नहीं मिला, तो सुशान्त का परिवार कभी चैन से जी नहीं सकेगा क्योंकि हमें सच जानने का हक है आखिर सुशान्त की मौद का रहस्य कैसे सुझेगा, ये सच सामने कैसे आएगा, कि सुशान्त की मौद कैसे हुई दस एहम सवाल है, जिनमें सुशान्त की मौद की गुत्थी उल्जी है ये सवाल है पहला सुशांद के पिता ने फरवरी में मुंबई पुलिस को कहा था सुशांद की जान को खत्रा है तो फिर मुंबई पुलिस ने कारवाई क्यों नहीं की दूसरा मुंबई पुलिस ने कुछ मिंटों के भीतर ही सुशांद की मौत को खुदकुशी कैसे बता दिया तीसरा, CCTV फुटेज, डुपलिकेट चावी और 50 सिमकार्ट की बाद क्यों नहीं कर रही मुंबई पुलिस चौथा, FIR दर्ज होते ही, सुशान्त का दोस सिधार्थ पिठानी परिवार को छोड़ रिया के साथ क्यों मिल गया पाचवाँ, CBI जाँच को लेकर रिया ने बार-बार अपना रुख क्यों बदला छठा, महराष्ट सरकार और मुंबई पुलिस, CBI जाँच के खिलाफ क्यों है साथवाँ, क्या सुशान्त केस में कोई राजनेता शामिल है आठवाँ, सुशान्त और उनके परिवार पर कीचड क्यों उचाला गया दुशान्त की मेनेजर दिशा की मौत और सुशान्त की मौत के बीच कनक्शन है दस्वा सवाल, सुशान्त के डिप्रेशन को लेकर रिया और घर के स्टाफ के बयान अलग-लग क्यों है सुशान्द केस की जाच में इन सवालों की गुत्थी सुलज गई तो मामला साफ हो जाएगा सुशान्द की मौत का वो सच सामने आ जाएगा जो अब तक एक रहस्य है अंजनाओं कश्यप के साथ आज तक देखे नमस्कार मैं हूँ अंजनाओं कश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले